Guys welcome to CMV360 आपका स्वागत है हमारे चैनल पे और आज सबसे पहली वीडियो में हम लेके आए हैं आपके साथ में force traveller. अब force traveller को कोई इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है क्योंकि कभी ना कभी आप गए होंगे माउंटेन्स पे या कभी कभी ना कभी आप हिली रीजन पे गए होंगे और ज़रूर आप बैठे होंगे फोर्स की इस traveller में। और traveller एक ऐसा वर्ड बन चुका है, ये मतलब ऑलरेडी अपने माइलस्टोन को अचीव कर चुका है। तो ना केवल एज एन एम्बुलेंस, ना केवल एज अ स्कूल बस, आप इसको traveller को जो है वो वैनिटी वैन के तौर पर भी यहाँ पर देखते हैं। सो, आज इसका डिटेल्ड वॉक अराउंड करेंगे, डिटेल्ड रिव्यू करेंगे और जानेंगे कि क्यों ये है अपने सेगमेंट की किंग और क्यों ये अपने सेगमेंट में सबसे ज़्यादा सेल्स जनरेट करती है फोर्स को, क्यों traveller जो है वो एक डायमंड प्रोडक्ट है उनके लिए। करें। सो चलिए दोस्तों, सबसे पहले तो वॉक अराउंड की तरफ लेके चलता हूँ, लेकिन उससे पहले वेरिएंट्स मैं बता देता हूँ इसके अंदर कौन-कौन से आते हैं। दोस्तों ये जो फोर्स का traveller है ना, वो हालांकि है तो बिल्ड सेम, अ, चेसी के ऊपर और वो Monocoq चेसी है जिसके ऊपर इसको बनाया जाता है, बट इसके कंपटीशन में आने वाले जितने भी चेसी हैं वो बॉडी ऑन फ्रेम चेसी यहाँ पे रहती है, वो Monocoq चेसी नहीं रहती। इसकी वजह से ये थोड़ा सुपीरियर लगता है, सेफ रहते हैं और round the corners body roll इसके अंदर काफ़ी कम आती है। force traveller के अगर अंदर वेरिएंट्स के बारे में हम बात करें तो ये व्हील बेस के ऊपर एंड सीटिंग पोस्चर के ऊपर ज़्यादा डिपेंड है। इसके अंदर आती है नाइन प्लस डी यानी कि नाइन प्लस ड्राइवर, उसके बाद आती है ट्वेल्व प्लस डी, फिर आती है सिक्सटीन प्लस डी एंड फिर आती है ट्वेंटी प्लस डी। अब ये टी वन यानी कि एक व्हील बेस के ऊपर आने वाली, अ, जो है वो गाड़ियां हैं। अगर हम बात करें twenty two plus D and twenty six plus D तो वो टी टू व्हील बेस के ऊपर बेस्ड है, यानी कि उनका व्हील बेस जो है वो स्ट्रेच होता चला जाता है। फिलहाल हमारे पास में ट्वेंटी प्लस डी और ये फोर जीरो फाइव जीरो मिलीमीटर्स के व्हील बेस के साथ में आती है, यानी कि चार मीटर के करीब जो है वो उसका व्हील बेस है। अब डायमेंशंस की अगर हम बात करें तो इसकी जो हाइट है वो पच्चीस सौ पचास मिलीमीटर की आपको मिलेगी, जबकि जो इसकी विड्थ है वो उन्नीस सौ मिलीमीटर की यहाँ पे मिलेगी और जो लेंथ है दोस्तों वो सात मीटर की है। तो सात metre is a great length, आप अक्सर जानते हैं, और सात मीटर के अंदर ये बाईस प्लस डी सीटिंग पोस्चर्स के साथ में आते हैं। तो वेरिएंट्स मैंने आपको बता दिया। एक्स शोरूम कीमत जो है वो ऊपर नीचे थोड़ी होती रहती है, बट मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि seventeen point two six lakh rupees ex showroom cost इसकी जो है वो फिलहाल यहाँ पे जा रही है। सो वॉक अराउंड को स्टार्ट करते हैं। ये देखिए ग्रिल पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पर जो है वो हनीकॉम्ब स्ट्रक्चर आपको देखने को नजर आएगा। फोर्स का बड़ा सा लोगो इधर है एंड फोर्स की बैजिंग आपको जो है वो ग्रिल के पार्ट पर ही नजर आएगी। एंड नीचे अगर आप ये वाला पार्ट देखें तो थोड़ा प्लास्टिक पार्ट है, क्योंकि, अ, पेडेस्ट्रियन सेफ्टी को, अ, अगर आप मद्देनज़र रखें तो पेडेस्ट्रियन सेफ्टी को मद्देनज़र रखते हुए इसको प्लास्टिक का होना चाहिए। इधर जो है वो टोइंग हुक आपको यहाँ पे मिलता है एंड यहाँ पे नंबर प्लेट के लिए पोजीशनिंग मिलती है। इधर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो है वो टर्न इंडिकेटर ऑफर किया गया है और साथ ही डुअल बैरल यहाँ पे हेडलाइट सेटअप है जो low beam and high beam दोनों में कन्वर्ट यहाँ पर हो जाती है। ब्लैकआउट किया गया है जिससे थोड़ा सा एक प्रीमियम लुक जो है वो थ्रू आउट गाड़ी, गाड़ी का मिले। फिलहाल साइड प्रोफाइल में चलते हैं। दोस्तों अगर आप साइड प्रोफाइल में भी देखें तो जैसे कि मैंने आपको बताया था ये सात मीटर की गाड़ी है और इसका व्हील बेस चार मीटर यानी कि चालीस पचास मिलीमीटर का है। अब शुरुआत करते हैं आगे से। यहाँ पर आपको traveller एंड स्मूथ 2.6 CR यानी कि कॉमन रेल की बैजिंग देखने को नजर आएगी। टर्न इंडिकेटर भी इधर ही जो है वो फेंडर के ऊपर माउंट किया गया है। इनफैक्ट जो इसका रियर व्यू मिरर है, आउटसाइड रियर व्यू मिरर है, उसके अंदर दो सेक्शन दिए गए हैं। एक तो फोकस्ड है पीछे तक के लिए और एक वाइड एंगल दिया गया है ताकि आप किसी कॉम्प्लेक्स जगह में फंस रहे हो अगर तो आपको ऊपर नीचे का तर, पूरा तजुर्बा रहे। वाइड एंगल दिया गया है तो आप नीचे का जो पोर्शन है उसका सहारा उस टाइम ले सकते हो। यहाँ अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो है वो 235 65 रेडियल 16 इंचेस के टायर्स हैं और टायर सेट ऑब्वियसली व्हील जो है वो स्टील व्हील्स ही आते हैं, स्टील रिम्स ही आते हैं। इनमें कोई ऐसा शोबाजी नहीं करनी होती कि अलॉय व्हील्स, क्योंकि कमर्शियल में है, लेकिन अक्सर मैंने देखा है पंजाब स्टेट्स में वहाँ पे अलॉय व्हील कल्चर काफ़ी ज़्यादा है, तो वहाँ पे इसको चेंज करा के अलॉय व्हील लगा लेते हैं थोड़ा सा गाड़ी को और अच्छा लुक देने के लिए। बट एनीवे यहाँ अगर आप देखेंगे तो टेलीस्कोपिक फॉर्क दिया गया है एंड उसके साथ में जो सस्पेंशन सेटअप है वो आपको लीफ स्प्रिंग देखने को नजर आएंगी और ये सस्पेंशन सेटअप कैरी फॉरवर्ड किया गया पीछे भी, तो यानी कि telescopic and leaf spring suspension आपको पीछे भी मिलेगा। यहाँ अगर आप देखेंगे तो ईजिली आप एक्सेस कर सकते हैं चाबी के थ्रू और बॉडी कलर्ड वगैरह कुछ ऐसा नहीं आता है। यहाँ पे प्लास्टिक का जो है वो डार्क कलर का यानी ब्लैक कलर का ही आपको हैंडल बार देखने को नजर आएगा। इंडिकेटर्स इधर भी दिए गए हैं और ये तब भी इस्तेमाल किया जाता है जब आप फॉगी एरिया में चल रहे हो और you know अब साइड से किसी को नहीं पता है कि गाड़ी है कि नहीं है, फॉग के साथ में काफ़ी बॉडी कलर मैच हो जाता है, तो ये टर्न इंडिकेटर ऑरेंज कलर का होना बहुत मैंडेटरी हो जाता है। यहाँ पे एक रेल दी गई है जो पीछे तक जाती है और ये विंडो पैनल को काफ़ी ईजिली जो है वो कवर करती है। traveller की बैचिंग इधर और ये देखिए हाइट काफ़ी शानदार इसकी। यहाँ अगर आप देखेंगे तो ये फ्यूल लिड आपको देखने को नजर आएगी जो ऑपरेशनल है मैनुअल की से, तो आप इसको अंदर से अनलॉक नहीं कर सकते, आपको उतर के आना होगा और नीचे से अनलॉक करना होगा। 70 लीटर का जो है वो इसका फ्यूल टैंक है एंड एक्सपेक्ट किया जाता है कि ये 12 से 14 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज जो है वो यहाँ पे दे पाती है। रियर में चलते हैं दोस्तों। दोस्तों अगर आप रियर प्रोफाइल से भी देखेंगे traveller को तो यहाँ पर ना नीचे अगेन सेफ्टी स्टैंडर्ड्स को काफ़ी फॉलो किया गया है। आपको चार पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं, यानी कि जब आप रिवर्स कर रहे हैं किसी ऐसे रीजन में जब कॉम्प्लेक्सिटी ज़्यादा है, आपका व्यू खत्म हो जाता है, तो ये सेंसर्स तब जो है वो काम में ज़रूर आते हैं। यहाँ पे फोर्स की बैजिंग, traveller का लोगो आपको इधर जो है वो देखने को नजर आएगा। एंड अगेन ये पूरा पोर्शन जो है वो कुछ इस तरीके से बनाया है कि आप डोर को ईजिली जो है वो एक्सेस कर सकें यहाँ से। फॉर एग्जांपल अगर मुझे खोलना है तो कुछ इस तरीके से आप इस पोर्शन को खोलेंगे और यहाँ पर भी एक हुक दिया गया है, एक्स्ट्रा हुक दिया गया है, जिसकी मदद से आप इस वाले पोर्शन को भी यहाँ पर खोल पाएंगे। यहाँ पे डिसेंट अमाउंट जगह दी गई है, स्पेयर व्हील के लिए भी थोड़ी सी स्पेस आपको यहाँ पे ऑफर किया गया है और यहाँ आप अपना सामान वगैरह कुछ लगेज जो है वो रख सकते हो, क्योंकि ये 20 प्लस डी है तो उस लिहाज से इतना सारा लगेज यहाँ पर उन लोगों का नहीं आ सकता, तो आपको एक एक्स्ट्रा एसेसरी ऊपर कैरियर जो है वो यहाँ पे ज़रूर इंस्टॉल कराना पड़ेगा। फिलहाल दोस्तों गाड़ी के अंदर चलते हैं, आपको दिखाते हैं कि गाड़ी के अंदर कंफर्ट कैसा है, गाड़ी के अंदर व्यू कैसा आता है और क्या-क्या Features यहाँ पर अंदर जो है वो ऑफर की गई हैं। चलिए दोस्तों, अगर मैं इनग्रेस करूँ तो इनग्रेस करने के लिए ना एक पेडल यहाँ पे दिया हुआ है तो आप इजीली स्टेप अप कर सकते हैं यहाँ से। और क्योंकि आप समझ रहे होंगे कि यार ये सीट है बीच में तो अंदर कैसे जाया जाएगा तो there is a quick way of doing it यहाँ से आप इसको अनलॉक कीजिए और ये टम्बल अप हो जाती है। और ये केवल पैसेंजर साइड नहीं दिया गया, ये एक्चुअली ड्राइवर साइड भी दिया गया। तो ये लीवर अगर आप देखेंगे तो ड्राइवर साइड से भी एक्सेसिबल है। अब मेरे लिए काफ़ी ईजी हो जाता है कि मैं अंदर जाऊँ। एक यहाँ पर आप हैंडल बार देख रहे होंगे, इधर से मेरे को पकड़ने के लिए इधर भी है एंड इनफैक्ट टॉप में भी है। तो अपनी हाइट और अपनी नीड के हिसाब से आप इनग्रेस कर सकते हैं। एक मज़े की बात यह है कि यहाँ पर ना फ्लोर पे एक छोटी सी लाइट दी गई है, तो भगवान ना करे आप किसी ऐसी सिचुएशन में फंस जाए जहाँ पे लाइट नहीं है, स्कैरसिटी ऑफ लाइट है, तो जैसे ही दरवाज़ा खुलेगा तो ये लाइट जो है वो आपको रास्ता दिखाने के लिए ज़रूर, इनग्रेस करने के लिए ज़रूर जो है वो यहाँ पे हेल्प करने वाली है। सो फिलहाल मैं पकड़ के इसको इनग्रेस करता हूँ और आपको यहाँ पर सुविधा दिखाता हूँ क्या क्या है। एक तो ये आप बार लाइट देख रहे होंगे तो ये थ्रू आउट द बॉडी जो है वो जाती है, प्लस आप इस तरफ जो है वो इल्यूमिनेशन भी देख पा रहे होंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके की ब्लू कलर की लाइट जो है वो थ्रू आउट द बॉडी आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। इमरजेंसी के कुछ बटन्स आप यहाँ पर ऑफर होते हुए देख रहे हैं, ये एस ओ एस बटन्स हैं, ये एक्टिवेट कराने पड़ते हैं। बाकी जैसे कि मैंने आपको बताया था ये ट्वेंटी सीट कैपेसिटी के साथ में आती है, यानी कि नाइनटीन प्लस डी, एक ड्राइवर और नाइनटीन लोग। और अगर आप चाहें तो इसको एटीन भी, अगर आप कंडक्टर यहाँ पर लेके जा रहे हैं तो यहाँ पे एटीन के तौर पे जो है वो इस्तेमाल होगी। सबसे रियर रो में मैं आपको लेके चलता हूँ और यहाँ पर देखिए कुछ इस तरफ अगर मैं आपको बताऊँ तो यहाँ पर लेग रूम की तो कोई भी समस्या मुझे नज़र नहीं आ रही। अच्छा खासा लेग रूम है और नी रूम भी जो है वो अच्छा खासा है। पर हाँ, ये ज़रूर है कि अंडर थाई सपोर्ट थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ किया गया है। ऑब्वियसली ये एक कमर्शियल सेगमेंट में आने वाली गाड़ी है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो रिक्लाइन एंगल ज़रूर आपको ऑफर किया गया है, एक कमर्शियल सेगमेंट में आने वाली गाड़ी है, तो उस लिहाज से आपको under thigh support and recline angle decent enough मिल जाता है। तो आपको uh, वो स्पेस का जो प्रॉब्लम है वो एटलीस्ट मेरे जैसे लोगों को तो नहीं है जिनकी हाइट पाँच फुट दस इंच के करीब है। तो अभी मैं चलता हूँ ड्राइवर सीट पे और आपको यहाँ पर आके चीज़ें कुछ दिखाता हूँ। तो फिलहाल तो मैं ढंग से नहीं बैठ रहा हूँ। चलिए अब इस तरीके से अगर आप बैठेंगे तो काफ़ी ईजिली जो है वो यहाँ पर बैठ पाएंगे। यहाँ पर अगर आप स्टीयरिंग पे देखेंगे तो कोई भी माउंटेड कंट्रोल्स नहीं है, आपके पास में केवल और केवल हॉर्न दिया गया है और ये जो हॉर्न है इसके ऊपर लोगो जो है वो फोर्स मोटर्स का दिया गया है। अगर आप इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तरफ देखें तो आपको रियलाइज होगा यहाँ पे लेफ्ट साइड में टेकोमीटर दिया गया है, राइट साइड में स्पीडोमीटर दिया गया है एंड एक एम I D ऑफर की गई है जो कि डिजिटल एम I D है। इस एम I D में ही आपको जो है फ्यूल गॉज के साथ साथ आपको जो है वो ट्रिप मीटर्स वगैरह जैसी इंफॉर्मेशन मिलती हुई नजर आएगी। टेम्परेचर गॉज भी आपको इधर ही मिलेगा। इनफैक्ट एड ब्लू का ऑप्शन भी आपको इधर ही देखने को नजर आएगा। दोस्तों अगर हम इस पैनल के बारे में बात करें तो यहाँ पर हेडलाइट लेवलर दिया गया है। अंदर की लाइट्स अगर आपको ऑन और ऑफ करनी है तो यहाँ पर जो है वो पोजिशनिंग दी गई है सब चीज़ों की। यहाँ पे हैजार्ड लैंप एंड इधर जो है वो फॉग लैंप्स के साथ साथ ये डीपीएफ का बटन एंड ये इमरजेंसी का बटन अगेन एंड 12 वोल्ट का डीसी सप्लाई इधर दिया गया है। ये फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में आती है ऑब्वियसली। इधर अगर आप देखेंगे तो I R V M day night के साथ में आता है, प्लस एक लाइट इधर एंड एक लाइट आपको इधर भी ऑफर की गई है।
यहाँ पर सनवाइजर्स दिए गए हैं, बट इनके अंदर कुछ भी ऐसा नहीं है कि आप कुछ सामान वगैरह रख सकें। बहुत ही प्लेन एंड बेसिक आपको सनवाइजर्स भी ऑफर किया गया है एंड यहाँ पर एक ग्रैब हैंडल भी दिया गया है दोस्तों। सो ओवरऑल अगर यूजिबिलिटी के बारे में बात करें तो बॉटल होल्डर्स हो गई, विंडो को खोलने के लिए जगह है और ये सारी चीज़ें जो है वो इन चीज़ों का इंतज़ाम गाड़ी के अंदर दिया गया है जो आपकी लाइफ को थोड़ा बेटर बनाएंगी। एक अच्छा एटमॉस्फेयर, एक अच्छा कंफर्टेबल एटमॉस्फेयर जो है वो आपको यहाँ पे मिलने वाला है। Guys last but not the least, जो मेन कंपोनेंट होता है किसी भी व्हीकल का, हम बात कर रहे हैं इसके इंजन का, उसके बारे में ज़रा डिटेल से बात करते हैं। ये एक 2.6 लीटर के इंजन के साथ में आती है, C R D I common rail direct injection के साथ में, C R D I technology के साथ में, बहुत कॉमन टेक्नोलॉजी है, लगभग सारे डीजल इंजन्स इसी ऊपर काम भी करते हैं। सो इसको लगाते हैं पहले। और ये जो इंजन है वो जैसे कि मैंने आपको बताया एक टर्बोचार्ज डीजल इंजन है और ये तकरीबन 115 bhp की पावर प्रोड्यूस करता है, 350 न्यूटन मीटर का टॉर्क, और इसको मेट किया गया है एक 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में, जो एक रिवर्स के साथ में भी आता है विदाउट एनी डाउट। सो ये जो इंजन है it is capable of producing enough torque कि ये आपको माउंटेन्स में, घाट सेक्शन में या रेगिस्तान वाले सड़कों पे जिसमें कर्व्स थोड़े ज़्यादा होते हैं या पॉट होल्स थोड़े ज़्यादा होते हैं, वहाँ पे ले जाने में सक्षम है। और क्योंकि इसके अंदर टॉर्क फिगर थोड़ी ज़्यादा है तो ये कुछ इस तरीके से लोड कैरिंग कैपेबिलिटी भी इसकी ज़्यादा बढ़ा देता है। So yes, this is the diesel engine. माना ऐसा जाता है कि ये 12 से 14 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज देने में सक्षम है और उस लिहाज से वो लोग जो अक्सर फोर्स की traveller बाय करते हैं उनके लिए ये काफ़ी पॉकेट पे कम असर डालता है, यानी कि पॉकेट फ्रेंडली काफ़ी रहता है। मेंटेनेंस के बारे में अगर हम बात करें तो 6 सर्विसेज की फ्री है और 3 साल के साथ साथ 3 लाख किलोमीटर की जो है वो वारंटी इसके साथ में आती है, इस इंजन के साथ में आती है। So this is it. So दोस्तों ये तो था फोर्स का traveller जो कि 20 प्लस डी कॉन्फ़िगरेशन के साथ में है। मैंने आपको बताया कि सेम प्लेटफॉर्म सेम चैसी के साथ में अगर आप चाहें छोटे व्हील बेस का भी खरीद सकते हैं, लंबे व्हील बेस का भी खरीद सकते हैं, या पीछे अगर आप चाहते हैं कि दो टायर्स और आ जाएं यानी कि 22 प्लस डी या 26 प्लस डी कॉन्फ़िगरेशन के साथ में खरीदना चाहते हैं तो वो भी आपके पास में यहाँ पे अवेलेबल है। मैं आपके लिए जो है वो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में छोड़ दे रहा हूँ और आप उसके थ्रू गो थ्रू कर सकते हैं इस पूरे प्रोडक्ट को। हम मिलेंगे दोस्तों एक और नई वीडियो के साथ में। आप तब तक अपना ध्यान रखें, सुरक्षित चलें। Until for next time, bye bye, take care, keep living your car, bike, whatever vehicle you are having, drive safe guys.